Hello guys, welcome to Edu ketan. कैसे हैं आप लोग? गाइस आज हम एक नए वीडियो के साथ आए हैं और इस वीडियो में कुछ लोगों का कमेंट्स आया था कि आप ये 66 BPSC का जो CUT OFF है उस उस CUT OFF का एनालिसिस प्रीवियस जो तीन चार सालों का CUT OFF है सिक्सटी सेकेंड से लेकर सिक्सटी फिफ्थ तक का, उसके बेसिस पे एनालिसिस करके CUT OFF बताइए। और दूसरी बात कि Aurangabad का जो परीक्षा एक सेंटर पे कैंसिल हुआ, क्या उससे CUT OFF पे कोई प्रभाव पड़ेगा? तो मैं पहले फ्रेंड्स आप लोगों को ये बता देना चाहता हूँ कि Aurangabad के सिर्फ एक सेंटर पे परीक्षा कैंसिल हुआ है। Aurangabad में टोटल 18 सेंटर बनाए गए थे, तो 18 सेंटर पे परीक्षा कैंसिल नहीं हुआ है, सिर्फ एक सेंटर पे परीक्षा कैंसिल हुआ है Aurangabad में। और एक सेंटर पे 850 लोगों, कितने लोग? 850 लोग परीक्षा में बैठेंगे और 850 लोगों से आपका CUT OFF डिसाइड नहीं होगा। बिल्कुल ये बात दिमाग से निकाल दे कि CUT OFF Aurangabad के परीक्षा के बाद इंक्रीज होने वाला है या फिर Aurangabad में क्वेश्चंस आसान आएंगे उसके बेसिस पे परीक्षा CUT OFF इंक्रीज होगा। ये बात आप अपने मन से बिल्कुल निकाल दे। और CUT OFF कुछ इंक्रीज होने वाला नहीं है और ना CUT OFF डिक्रीज होने वाला है। CUT OFF का जो प्रिडिक्शंस चल रहा है वही CUT OFF रहने वाला है। और प्रीवियस तीन चार सालों में जो CUT OFF हुआ है, चाहे वो क्वेश्चंस का लेवल टफ हो या ईजी हो, CUT OFF मतलब रिमेंस कांस्टेंट रहा है, एक दो नंबर मैक्सिमम वैरी किया है। इवन नंबर ऑफ सीटीज अगर इंक्रीज हुआ है उसके बाद भी CUT OFF सेम रहा है और कभी-कभी तो CUT OFF इंक्रीज ही कर गया है। और रही बात क्वेश्चंस की डिफ़िकल्टी की, तो क्वेश्चंस हर एक बार moderate to easy to moderate to difficulty पूछा गया है। अब कुछ पोर्शंस ईजी थे क्वेश्चंस का, ये उसका ये मतलब नहीं हो सकता है फ्रेंड्स कि पेपर आसान था। जैसे अब ये सिक्सटी सिक्स वाला में अभी हिस्ट्री ईजी पूछ दिया था, साइंस के कुछ क्वेश्चंस टफ थे, मैथ के तीन चार सवाल टफ थे, उसके बाद इकोनॉमी का सवाल टफ थे, क्योंकि इकोनॉमी जो बिहार बेस्ड इकोनॉमी पूछा गया था या फिर इंडिया बेस्ड इकोनॉमी पूछा गया, उसका इकोनॉमी का भी सवाल आप टफ कैटेगरी में रख सकते हैं, क्योंकि दो। और उसके बाद इंडियन पॉलिटी का जो सवाल था फ्रेंड्स, उसमें तीन सवाल आप कर सकते थे, उसके बाद के सवाल जो टफ थे। तो इस बार का भी पेपर जो तो था मॉडरेट टू टफ ही था, ईजी पेपर कुछ नहीं था ना पिछले बार पेपर ईजी था। अब जैसे आप लोग, बहुत लोग कहते हैं सिक्सटी फोर्थ का पेपर आसान था, भाई हिस्ट्री आसान था, हिस्ट्री अभी भी आसान था, मैं नहीं कह रहा हूँ हिस्ट्री हिस्ट्री BPSC हमेशा ऐसा ही पूछती है और पूछते रहेगी शायद भविष्य में भी। हिस्ट्री सिक्सटी फोर का उठाकर देख लो, उसमें हिस्ट्री के सवाल कुछ टफ थे, लेकिन अभी का हिस्ट्री पिछले सिक्सटी फिफ्थ और सिक्सटी सिक्स का पेपर उठाकर देखोगे तो हिस्ट्री आपको आसान लगेगा, लेकिन उसके बाद सारे सवाल देखो, मैथ्स के सवाल कितने लेंदी थे, लेंदी थे ना, तो सॉल्व करने में टाइम तो लगेगा, बहुत विद्यार्थी का आंसर्स नहीं निकल पाया होगा। साइंस के कुछ सवाल टफ थे, उसके बाद आप इंडियन पॉलिटी के सवाल टफ थे। इंडियन पॉलिटी में अब बताओ कौन याद रखता है, उतना डीप में जाकर कोई याद रखेगा उन चीज़ों को कि भैया ये जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस का जो जब एक्ट लागू हुआ था वो किस एक्ट से शुरुआत हुआ, सिक्सटी थर्ड या सिक्सटी फोर। भैया इन चीज़ों को लोग इतने जल्दी याद नहीं रखता। या फिर जो उनतीस चीज़ें दिया गया है उसकी किस उसको किस किस आर्टिकल में रखा गया है। 243 सबको याद रख रहता है, लेकिन अब 240 जी ये सब मुश्किल होते हैं, ये पीटी मास्टर ही याद कर सकते हैं। जनरली जो बच्चा आईएएस और पीसीएस का पेपर देता है उनको याद नहीं रहता है। तो फ्रेंड्स आप इन सब बातों को ध्यान से निकालिए, माइंड से निकालिए, जो आपका मार्क्स आपका आ रहा है अगर CUT OFF के आसपास आप हैं तो प्लीज़ तैयारी में लग जाइए। अब हम थोड़ा डिस्कशन करते हैं, CUT OFF की ओर चलते हैं। देखिए विभिन्न फैक्टर्स हैं, उनको उनको ध्यान में रखते हुए हम CUT OFF प्रिपेयर तैयार किए हैं सिक्सटी सिक्स का, कि अब सिक्सटी थर्ड का जो कुछ फैक्टर्स हम कंसीडर किए हैं फ्रेंड, उसमें ये कंसीडर किया गया है कि सिक्सटी थर्ड में नंबर ऑफ वैकेंसी कितनी थी, नंबर ऑफ वैकेंसी थी तीन सौ पचपन। अब देखो तीन सौ पचपन वैकेंसी थी और आपको आश्चर्य होगा कि तीन सौ पचपन वैकेंसी के लिए बच्चे लगभग सिर्फ नाइन्टी थाउजेंड मतलब नब्बे हज़ार के आसपास ही पी पीटी में अपियर्ड हुआ था, और मेंस के लिए चार सौ बयालीस बच्चे सॉरी चार हज़ार दो सौ संतावन बच्चे क्वालिफाइड क्वालिफाई किया। मतलब पीटी को क्वालिफाई कितने बच्चे किए, बयालीस सौ संतावन बच्चे क्वालिफाई किया, लगभग बारह गुना। अब फ्रेंड्स आपको आश्चर्य होगा कि बीपीएससी ने अपने सिलेबस में मेंशन कर रखा है कि जो पीटी में जितने वैकेंसीज होगी ना, जो वैकेंसीज होगी और वैकेंसी का दस गुना ही रिजल्ट मेंस के लिए पीटी क्वालिफाई करवाएंगे, सिर्फ दस गुना। लेकिन यहाँ देख लो ये कभी बारह गुना करवा देती है, कभी चौदह गुना करवा देती है, कभी पंद्रह गुना करवा देती है और कभी दस गुना करवा देती है। तो इसलिए भरोसा नहीं है इनका कब क्या कर देंगे, कौन सा आंसर्स डिलीट कर देंगे, किसको इंक्लूड कर लेंगे, ये सब कहना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो फ्रेंड्स देखते हैं, उसके बाद ये पर्सनालिटी टेस्ट के लिए क्वालिफाइड किए गए लोग थे उसमें नौ सौ चौबीस। तो अब अब इसके कट इसके CUT OFF CUT OFF पर देखते हैं फ्रेंड्स। देखो ये ध्यान रखना कि भाई सीटें कितनी थी, तीन सौ पचपन, और इसका पेपर उस समय मतलब ऐसा नहीं था कि बहुत टफ था, इजी टू मॉडरेट था। सिक्सटी थर्ड का पेपर इजी टू मॉडरेट था, बहुत ही आसान पेपर नहीं कह सकते हैं ना बहुत ही हार्ड कह सकते थे, इजी टू मॉडरेट था। लेकिन CUT OFF देख लो आप, CUT OFF देख लो, अनरिजर्व कैटेगरी जिसको जनरल कैटेगरी बोलते हैं उसके मेल का CUT OFF देखो नाइन्टी सिक्स गया है, उसके मेल का CUT OFF देखो नाइन्टी सिक्स गया है, फीमेल का देखो एटी सिक्स गया है, बीसी का देखो नाइन्टी थ्री गया है, बीसी फीमेल का देखो एट्टी फोर गया है, ईबीसी मेल का देखो मेल का देखो एट्टी एट गया है, ईबीसी फीमेल का देखो सेवेंटी सेवन गया है, एससी का देखो एट्टी फोर गया है, एससी मेल फीमेल का देखो एट्टी गया है, एसटी मेल का देखो एट्टी नाइन गया है, एसटी फीमेल का देखो सेवेंटी एट देख गया। और ये है फ्रेंड्स ग्रैंड डॉटर या फिर ग्रैंड डॉटर या सन ऑफ फ्रीडम फाइटर्स हैं, मतलब उनके पोते पात पोती नाना नाती नतनी के लिए जो कैटेगरीज बनाए गए ग्रैंड फ्रीडम फाइटर्स के लिए, उनका CUT OFF एटी टू गया है, एटी टू गया फ्रेंड्स। तो पेपर उस समय आसान थे, लेकिन CUT OFF देख लो सीटें कितनी कम थी, तो आपके अनुसार तो CUT OFF बढ़ना चाहिए, लेकिन CUT OFF नहीं बढ़ा, CUT OFF नहीं बढ़ा और CUT OFF नाइन्टी सिक्स के आसपास ही रहा। अब आगे की CUT OFF सिक्सटी फोर्थ पे थोड़ा देखते हैं कि सिक्सटी फोर्थ का क्या था फ्रेंड्स।
अब देखो सिक्सटी फोर्थ में सबसे ज़्यादा वैकेंसी बीपीएससी के रिकॉर्ड में सबसे लार्जेस्ट वैकेंसी था फिफ्टी फोर्थ का, मतलब चौदह सौ के आसपास वैकेंसियाँ थी। अब देखो चौदह सौ एक चौदह सौ वैकेंसीज में बच्चे कितने अपीयर हुए एग्जाम में, पीटी के एग्जाम में बैठे थे लगभग तीन लाख, लगभग तीन लाख बच्चे पीटी के एग्जाम में बैठे थे, लगभग तीन लाख बच्चे पीटी के एग्जाम में बैठे थे फ्रेंड्स। और अब उसके बाद पीटी पास कितने बच्चे किए, लगभग उन्नीस हज़ार, उन्नीस हज़ार एक सौ के आसपास पीटी पास किए। और इस समय पिछले बार रिजल्ट बारह गुना दिया और इस समय यूपीएससी ने, सॉरी बीपीएससी ने चौदह से पंद्रह गुना, मतलब चौदह से थोड़ा ज़्यादा दिया है, मीन्स इसको चौदह ही कंसीडर करेंगे या पंद्रह बहुत लोग कंसीडर कर सकते हैं कि पंद्रह गुना रिजल्ट दिया इस बार बीपीएससी ने। तो यही है फ्रेंड्स कि बीपीएससी कब कितना गुना रिजल्ट दे देगा कहना मुश्किल है, और कब क्या करेगा बीपीएससी थोड़ा अनप्रिडिक्टेड काम ज़्यादा करती है। क्वालिफाइड फॉर पीटी के लिए इसमें, सॉरी इंटरव्यू के लिए इसमें सिक्सटी फोर्थ में तीन हज़ार सात सौ निन्यानवे बच्चे अभी इंटरव्यू दे रहे हैं, जिसका इंटरव्यू चल रहा है। कुछ लोगों का तो बाईस का इंटरव्यू होने वाला है, अब तो लास्ट ही है, जनवरी में इंटरव्यू लास्ट हो जाएगा फ्रेंड्स। अब देखो सिक्सटी फोर्थ का जो कट ऑफ था, कितने वैकेंसी, कितने सीट थी, चौदह सौ के आसपास। Paper moderate to tough, moderate to easy था, लेकिन कट ऑफ देखो सीटें बढ़ी लेकिन कट ऑफ भी बढ़ गई, उसमें सीटें कम थी, कट ऑफ रिमेन्स कॉन्स्टेंट था। देखो कट ऑफ कितने नंबर से बढ़ा, अनरिजर्व का ए, एक नंबर बढ़ा 97 हो गया, फीमेल 86 था, बीसी का देख लो आप थोड़ा सा 93 था, बीसी रिमेन्स रहा, पहले भी 93 था और इसमें भी 93 है, ईबीसी 90 रहा है, एससी का 85 है, एसटी का 86 है फ्रेंड, और मतलब फ्रीडम फाइटर का जो कैटेगरी है, ग्रैंड डॉटर या सन ऑफ फ्रीडम फाइटर, उसमें 82 है। तो फ्रेंड्स ये 64 का था। अब सिक्सटी फिफ्थ में चलते हैं। सिक्सटी फिफ्थ में फ्रेंड्स वैकेंसी कितनी थी, 425। पीटी में कितने छात्र बैठे, एक जब सिक्सटी थर्ड में 355 वैकेंसी थी तब नब्बे हज़ार के आसपास बच्चे बैठे थे फ्रेंड्स, नब्बे हज़ार के पास, और इसमें 425 है तो बच्चे कितने बैठे हैं, दो लाख साठ हज़ार के आसपास, मतलब तीन गुना ज़्यादा कंपटीशन बढ़ गया यहाँ, आपको पता है। उस लग, वैकेंसी लगभग सेम ही है, ऑलमोस्ट एक सौ का अंतर है, थोड़ा बहुत सत्तर पचहत्तर का अंतर है, लेकिन नंबर ऑफ कैंडिडेट जो अपीयर्ड हुआ वो डेढ़ लाख ज़्यादा अपीयर्ड हो गया, डेढ़ लाख नहीं एक लाख सत्तर हज़ार के आसपास ज़्यादा अपीयर्ड हो गया। मतलब कंपटीशन देखो तीन गुना कंपटीशन बढ़ गई, ऐसे ही बढ़ रहा है कंपटीशन, दिनों दिन कंपटीशन बढ़ता जा रहा है फ्रेंड्स। आप लोगों को सतर्क होना हो पड़ेगा और जल्दी से जल्दी सिलेक्शन लेकर नहीं करना पड़ेगा। मेंस में कितने बच्चे बैठे हैं, पैंसठ सौ सत्रह, अभी जो मेंस हुआ था नवंबर में पैंसठ सौ सत्रह बच्चों ही मेंस दिए थे इसमें फ्रेंड्स। अब चलते हैं सिक्सटी सिक्स के बारे में, सिक्सटी सिक्स के कट ऑफ को थोड़ा सा देख लेते हैं, पीटी का कट ऑफ क्या रहा था। अब देखिए यहाँ एक नंबर इंक्रीज कर दिया, जबकि वैकेंसीज कम था, वैकेंसीज कम था, फिर एक नंबर इंक्रीज किया है कट ऑफ को। ये ई डब्ल्यू एस का देखिए <clears throat> 92 रखा है जो इकोनॉमिक वीकर सेक्शंस का था। बीसी का देखिए 94 है, बीसी का एक नंबर बढ़ा दिया है, जबकि पिछले बार वैकेंसी 1400 था, बीसी 93 रखा था, लेकिन इस बार वैकेंसी कम है तो एक नंबर CUT OFF बढ़ा, मतलब CUT OFF का कभी भी कुछ कर सकते हैं ये लोग। ई बी सी 92 है, एस सी 89 है, एस एस टी का भी 89 है और ग्रैंड डॉटर और फ्रीडम फाइटर का यहाँ देखिए फ्रीडम फाइटर में कितना इंक्रीज हुआ भैया, छः सात नंबर फ्रीडम फाइटर का बढ़ा दिया है। तो फ्रीडम फाइटर वाले भी सतर्क हो जाइए क्योंकि आप लोगों का CUT OFF इधर उधर हो सकता है। अब फाइनली हम सिक्सटी सिक्स पे आते हैं और इसको कंक्लूड करेंगे। सिक्सटी सिक्स में वैकेंसी कितनी है? छः सौ इक्यानवे फ्रेंड। बहुत लोग कहते हैं छः सौ सात सौ इकतीस है, बिल्कुल ही गलत है फ्रेंड्स। आयोग के वेबसाइट पे जाओ और आप चेक कर लो कितने वैकेंसी वहाँ लिखा हुआ है। अन्य किसी सोर्स पे ट्रस्ट मत करो, आयोग जो दे रखा है उस पर ट्रस्ट करो, चाहे वो दिन को रात बोले तो रात समझ लेना, रात को दिन बोले तो दिन समझ लेना, क्योंकि पटना हाईकोर्ट भी नहीं सुनती आयोग की, इतने आयोग टफ काम कर रहे हैं। और पीटी में अपियर्ड कितने हुए थे? लगभग दो लाख सत्तर हज़ार के आसपास, दो लाख सत्तर हज़ार के आसपास बच्चे बैठे थे पीटी में। और पीटी के क्वेश्चंस का क्या मतलब क्या रेशियो रहा है ऐसा कुछ, तो फ्रेंड्स पीटी का क्वेश्चंस इजी नहीं कह सकते हैं, क्वेश्चंस मॉडरेट टू टफ था, थोड़ा कुछ क्वेश्चंस इजी था, कुछ क्वेश्चंस इजी इजी था, जैसे हिस्ट्री के कुछ क्वेश्चंस आसान थे, लेकिन 40 से 50 लग सॉरी हाँ फ्रेंड्स 40 से 50 के आसपास जो क्वेश्चंस थे, 40 से पचास, चालीस से, चालीस से 45 के आसपास कह सकते हैं, 40 टू 45 के आसपास क्वेश्चंस टफ थे फ्रेंड्स, क्वेश्चंस टफ था। उसमें आप कह सकते हैं ज्योग्राफी हिस्ट्री का भी दो तीन सवाल टफ था, मैथ्स का दो तीन सवाल टफ था, साइंस का लगभग दस सवाल सवाल टफ था। इसका करेंट सेक्शंस ज़्यादा था, तो करेंट ज़्यादा है इसका मतलब बहुत सारे बच्चे करेंट्स पे कम ध्यान देते हैं, जिसके वजह से इस क्वेश्चन को हम थोड़ा ज़्यादा टफ मानेंगे। अब इसके CUT OFF की ओर चलते हैं फ्रेंड्स। ये मोस्ट अप्रोप्रिएट CUT OFF है और आपका जब CUT OFF आए तो मेरा वीडियो एक बार आप आकर देख लेना कि क्या CUT OFF इसके आसपास ही रहता है या फिर ज़्यादा वैरी करता है। बहुत लोगों ने आपको प्लस माइनस पाँच करके दिखाया होगा, प्लस माइनस चार करके दिखाया होगा, प्लस माइनस तीन करके दिखाया होगा, लेकिन मैं ऐसा कुछ नहीं कर रहा हूँ। ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है क्योंकि मुझे पता है कि CUT OFF कैसे वैरी करता है, नहीं करता है। बहुत सारा एनालिसिस रहा है मेरा बहुत दिनों से। और दूसरी बात यह है कि क्वेश्चंस का पैटर्न पता है और बहुत दिनों से मेरा ये एनालिसिस रहा है कि क्वेश्चंस कैसा पूछता है, चाहे वो पीटी का हो, मेंस का हो, इन सब चीज़ों में थोड़ा ज़्यादा अध्ययन हो गया फ्रेंड्स। तो इस वजह से मैं ये कह सकता हूँ कि CUT OFF 97 से 90, 96 से 98 के आसपास ही जनरल का रहेगा। 97 प्लस माइनस वन कर लो आप, E W S ninety two plus minus one कर लो, B C ninety plus minus one कर लो, E B C ninety two plus minus one कर लो, S C eighty nine plus minus one कर लो, S T eighty nine plus minus one कर लो। और ये जो फ्रीडम फाइटर वाले हैं भाई साहब, आप लोग भी देख लीजिए, कहीं 90 भी जा सकता है और 86 भी जा सकता है। फ्रेंड्स CUT OFF इसी के आसपास रहेगा। अगर आप लोग इस जोन में आते हैं तो तैयारी करते रहिए और तैयारी करते रहिए, और तैयारी के लिए आप लोग हमारे चैनल पे बने रह सकते हैं। हम BPSC का कंप्लीट कंप्लीट तैयारी करवा रहे हैं, सिक्सटी सिक्स्थ BPSC का मेंस का हमारे चैनल से वीडियो डाले जा रहे हैं, उसके साथ साथ नोट्स भी प्रोवाइड करवाया जा रहा है। बेस्ट क्वालिटी कंटेंट है फ्रेंड्स, इससे बढ़िया वीडियो आपको यूट्यूब पे मिल ही नहीं सकता है BPSC के लिए। तो बने रहे फ्रेंड्स, देखते रहिए हमारा वीडियो, लाइक और शेयर सब्सक्राइब सब करते रहें, दोस्तों के साथ शेयर भी करते रहें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
एक नए एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।